समाजवादी पार्टी के संरक्षक और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव की तबीयत फिर बिगड़ गई है, जिसके चलते उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। जानकारी के अनुसार मुलायम सिंह यादव अपने रुटीन चेकअप के लिए गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल गए थे, जहां उनकी अचानक तबीयत बिगड़ गई। इसके बाद उन्हें अस्पताल में ही भर्ती कराया गया। बताया जा रहा है कि आज यानी कि शनिवार को उनके पुत्र अखिलेश यादव उनसे मुलाकात करने अस्पताल जा सकते हैं। आपको बता दें कि इससे पहले पिछले साल भी उनकी तबीयत बिगड़ गई थी, जिसके बाद उन्हें मेदांता अस्पताल में ही भर्ती कराया गया था। बयासी वर्षीय मुलायम सिंह को बेचैनी महसूस होने पर अस्पताल लाया गया था, जहां उनकी तबीयत बिगड़ी थी। डॉक्टरों की सलाह के बाद उन्हें भर्ती करा दिया गया था। इससे पहले मुलायम सिंह यादव को पेशाब की नली में संक्रमण के बाद लखनऊ स्थित मेदांता अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। कई दिनों तक वहां उनका इलाज चला था। इसके बाद वहां से छुट्टी मिल गई थी। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव और उनकी पत्नी डिंपल ने अस्पताल जाकर मुलायम सिंह यादव का हाल लिया था। जुलाई में भी मुलायम सिंह यादव मेदांता में भर्ती हुए थे। उस वक्त उन्हें आंत में समस्या थी। हालांकि इलाज के बाद उन्हें आराम मिल गया और घर भेज दिया गया था। मुलायम सिंह यादव अक्सर स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतों का सामना करते रहते हैं। आपको बता दें कि मुलायम सिंह ने 7 जून 2021 को कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लगवाई थी, जिसके बाद अक्सर उनके पेट में दर्द रहता है। पिछले साल दिसंबर में भी उन्हें पेट में दर्द की समस्या के चलते मुंबई के अस्पताल में भर्ती कराया गया था। News desk report, Asom Aditya.